नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है SK Technology 30 चैनल में। चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज के वीडियो हम बात करने वाले इंडियन ऑयल में अप्रेंटिस की वैकेंसी आ चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर टोटल 600 वैकेंसी आई है बारहवीं के लिए ITI पास के साथ साथ यहाँ पर डिप्लोमा टेक्नीशियन अप्रेंटिस की टोटल यहाँ पर 600 वैकेंसी आ चुकी है। तो इस वीडियो में कंप्लीट प्रोसेस बात करेंगे कैसे आपको इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म घर बैठे अपने मोबाइल से step by step fill up करना है, कंप्लीट प्रोसेस बात करने वाले हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं।
शुरू करते हैं।
करने वाले इंडियन ऑयल में जो 600 वैकेंसी अप्रेंटिस की आई है, टोटल वैकेंसी की बात करें तो यहाँ पर 600 वैकेंसी आ चुका है। इसका ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म कैसे आपको step by step fill up करना है, तो अगर आपने बारहवीं कर रखा है, ITI पास है या आपने डिप्लोमा कर रखा है तो आपके लिए अच्छी न्यूज है। यहाँ पर कोई भी फीस नहीं अप्लाई करने का, आप स्टेप बाय स्टेप अपने घर बैठे मोबाइल से अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए online application form fill up करने के लिए आपको सबसे पहले इंडियन ऑयल के Official Website पर आ जाना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप डायरेक्ट इस पेज पर आ सकते हैं। यहां पर आपके सामने ऐसा कुछ पेज ओपन हो जाएगा, देख सकते हैं यहां पर वेस्टर्न रीजन में आपकी ये वैकेंसी आई है। चलिए यहां पर नीचे आएंगे, आपको सारा डिटेल मिल जाएगा। आप चाहें तो इसका नोटिफिकेशन कंप्लीट डाउनलोड करके यहां पर क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहां पर इंपॉर्टेंट डेट की बात कर लेते हो तो यहां पर देख सकते हैं ऑनलाइन एप्लीकेशन यहां पर 22 मई 2020 से लेकर 21 जून 2020 के बीच में अप्लाई करना है। तो चलिए देख लेते हैं आपको कैसे step by step online application form fill up करना है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर मैं बता दूं, देख सकते हैं यहां पर जो कैंडिडेट ऑलरेडी अप्लाई कर चुके हैं, जो कि 22 फरवरी 2020 से लेकर 20 मार्च 2020 के बीच में जो कैंडिडेट ऑलरेडी अप्लाइड कर चुके हैं, उन कैंडिडेट को यहां पर दोबारा से online application form fill up करने की कोई जरूरत नहीं है। यहां पर देख सकते हैं जिन कैंडिडेट ने अभी तक एप्लीकेशन फॉर्म नहीं किया था तो वही एप्लीकेशन फॉर्म का यहां पर डेट इंक्रीज कर दिया गया है, जो कि यहां पर 100 वैकेंसी के और बढ़ा दिया गया और साथ में डेट भी इंक्रीज कर दिया गया है। तो जो कैंडिडेट ऑलरेडी इसका एप्लीकेशन फॉर्म फिलअप कर चुके थे उनको यहां पर दोबारा से online application form fill up नहीं करना है। इसके अलावा दोस्तों यहां पर एक और अपडेट बता दें आपको, यहां पर देख सकते हैं 100 वैकेंसी यहां पर 100 वैकेंसी और ऐड कर दिया गया। पहले की वैकेंसी में यहां पर 100 वैकेंसी और ऐड कर दिया गया, तो आपके लिए अच्छी न्यूज है। चलिए अब बात कर लेते हैं कैसे आपको online application form fill up करना है। तो मोबाइल से घर बैठे online application form fill up करने के लिए ये वीडियो लास्ट तक देखते रहिए, कैसे आपको बिना गलती के online application form fill up करना है। इससे पहले मैं वीडियो शुरू करूं, आप वीडियो को लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। चलिए देख सकते हैं यहाँ पर आपके सामने इस प्रकार का पेज है। यहाँ पर सबसे पहले आपको कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद अपना फोटोग्राफ और सिग्नेचर और डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करने हैं और इसके बाद यहाँ पर प्रिंट कर लेना है। कोई भी ऑनलाइन एप्लीकेशन फीस नहीं रखा गया है। तो चलिए आपको सिंपली कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप कैंडिडेट रजिस्ट्रेशन पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पर कुछ ऐसा पेज ओपन हो जाएगा।
तो चलिए दोस्तों, तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिख रहे हैं। सबसे पहला यहाँ पर टेक्नीशियन अप्रेंटिस है जो कि यहाँ पर डिप्लोमा के लिए, सेकंड यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिस टेक्निकल है जो कि ITI के लिए, और तीसरा जो है यहाँ पर ट्रेड अप्रेंटिस नॉन टेक्निकल जो कि यहाँ पर बारहवीं पास के लिए। तो आप अपने योग्यता के अकॉर्डिंग कोई भी ऑप्शन के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं सिंपली डिप्लोमा के लिए अप्लाई करूंगा, बाकी प्रोसेस सभी के लिए सेम है। जैसे यहाँ पर मैं डिप्लोमा का बता रहा हूँ, सेम इसी प्रकार यहाँ पर सभी का सेम प्रोसेस है, बस क्वालिफिकेशन का अंतर है। तो चलिए यहाँ पर सबसे पहले आपको देख सकते हैं पोस्ट सेलेक्ट पे आपको सब ट्रेड पे क्लिक करना है और अपना ट्रेड यहां पर ब्रांच सेलेक्ट कर लेना है, जो भी आपका ब्रांच है। तो यहां पर मैं डिप्लोमा से अप्लाई कर रहा हूं, मैं मैकेनिकल सेलेक्ट कर लेता हूं। इसके बाद इसके सामने देख सकते हैं आपको अप्लाई का ऑप्शन मिला है, तो सिंपली इस अप्लाई के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहां पर अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप अप्लाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने यहां पर एक न्यू रजिस्ट्रेशन का पेज ओपन हो जाएगा। चलिए दोस्तों, यहां पर देख सकते हैं आपके सामने रजिस्ट्रेशन का फॉर्म ओपन हो गया है। चलिए देख लेते हैं आपको कैसे रजिस्ट्रेशन करना है। तो यहां पर सबसे पहले देख सकते हैं आपको यहां पर शो हो रहा है, आपको अप्रेंटिस इनरोलमेंट नंबर इंटर कर लेना है। दोस्तों अगर आपने अप्रेंटिस के पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन नहीं किया है तो यहां पर क्लिक करके आप डायरेक्ट रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। जाइए M H R D N A T S पर डिप्लोमा को रजिस्ट्रेशन करना है, साथ में ITI के लिए apprentice dot G O V dot in पर जाकर रजिस्ट्रेशन करना है, वहां से आपको एक रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। तो चलिए यहां पर आपको अपना वो रजिस्ट्रेशन नंबर इंटर कर लेना है और इसके बाद यहां पर अप्लाइड फॉर स्टेट, किस स्टेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं यहां पर सेलेक्ट करना। तो यहां पर क्लिक करेंगे तो आपके लिए जहां जहां जिस स्टेट में वैकेंसी होगी यहां पर शो हो जाएगा। देख सकते हैं यहां पर डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए मैकेनिकल की बात करें तो यहां पर दो स्टेट शो हो रहा है, यहां पर गुजरात और महाराष्ट्र। इसके अलावा ITI के लिए और कई सारे यहां पर स्टेट के ऑप्शन आ जाएंगे। तो चलिए यहां पर मैं महाराष्ट्र सेलेक्ट कर लेता हूं। इसके बाद एग्जामिनेशन सेंटर आपका यहां पर देख सकते हैं ऑटोमेटिक शो हो जाएगा। महाराष्ट्र के लिए यहां पर मुंबई बनाया गया है। इसके अकॉर्डिंग अगर एक से ज्यादा होगा तो आपको यहां पर सेलेक्ट करना होगा। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आपको अपना पर्सनल डिटेल देना है। पर्सनल डिटेल में बात कर लेते हैं। सबसे पहले कैंडिडेट का नेम, आपको यहां पर अपना फुल नेम इंटर कर लेना है अपने सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। इसके बाद आपको अपने फादर्स या मदर्स या हस्बैंड नेम आप इंटर कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पर मैं अपने फादर्स का नेम इंटर कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे, जिनका नाम ऊपर देंगे यहाँ पर उनके साथ आपको रिलेशन यहाँ पर देना होगा। देख सकते हैं जैसे अगर आप फादर्स का नाम देंगे तो फादर का नाम एक सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप मदर का देंगे तो मदर का सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए इसके बाद नीचे आएंगे, आपको यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट कर लेना है, मेल या फीमेल, जो भी आपका जेंडर है दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों आपको नीचे आना है और यहाँ पर देख सकते हैं कैटेगरी का ऑप्शन है, आपको अपना कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना है। जो भी आपका कैटेगरी यहाँ पर देखते हैं जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी या जो भी है आप सेलेक्ट कर सकते हैं। चलिए नीचे आएंगे और आपको यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर इंटर कर लेना है सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। सबसे पहले डेट आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है, इसके बाद मंथ और यहाँ पर ईयर सेलेक्ट कर लेना है। चलिए इसके बाद नीचे आना है, देख सकते हैं यहाँ पर एज की काउंटिंग अपने आप आपका शो हो जाएगा। एज की काउंटिंग यहाँ पर 29 फरवरी 2020 से ही किया जाएगा।
जो कि इसका नोटिफिकेशन डेट था। यहाँ पर देख सकते हैं आपको इसी डेट से एज की काउंटिंग होगा, यहाँ पर जो भी आपका एज होगा यहाँ पर शो हो जाएगा। चलिए इसके बाद दोस्तों आपको एक मोबाइल नंबर और एक ईमेल आईडी इंटर कर लेना है। इसके बाद नीचे आना है और आपको अपना कंप्लीट एड्रेस देना है। सबसे पहले यहाँ पर नेम इंटर कर लेना है, केयर ऑफ का, केयर ऑफ मतलब आप अपने गार्जियन का नेम इंटर कर सकते हैं, फादर मदर या जो भी आपके गार्जियन है उनका नेम इंटर कर लीजिए। इसके बाद नीचे आएंगे, आपको अपना हाउस नंबर या विलेज का नेम इंटर कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक्ट कर लेना है, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद आपको यहाँ पर अपना डिस्ट्रिक्ट सेलेक्ट कर लेना है, सिटी का नेम इंटर कर लेना है। इसके बाद दोस्तों नीचे आएंगे, पिन कोड आपको यहाँ पर इंटर कर लेना है। इतना डिटेल इंटर करने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं एक ऑप्शन आपको मिल रहा है कि आपका प्रेजेंट और परमानेंट एड्रेस सेम है, तो सिंपली आप इस पर टिक करेंगे और नीचे आपका डिटेल अपने आप फिलअप हो जाएगा, देख सकते हैं इस प्रकार, नहीं तो आप अलग से फिलअप कर सकते हैं। चलिए इतना डिटेल फिलअप करने के बाद आपको नीचे आना है और यहाँ पर देख सकते हैं आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन फिलअप करना है। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की बात कर लेते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले अपना डिटेल देना है। यहाँ पर सबसे पहले हम एक एक स्टेप की बात कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं हाई स्कूल आपको टेंथ का डिटेल फिलअप करना है। यहाँ पर बोर्ड का नेम, कौन सा बोर्ड है, यूपी बोर्ड, सीबीएसई बोर्ड या जो भी आपका बोर्ड है। ईयर ऑफ पासिंग डेट के साथ यहाँ पर इंटर कर लेना है, किस ईयर में पास है सर्टिफिकेट के अकॉर्डिंग। इसके बाद यहाँ पर आप टेन मार्क, आप कितने नंबर यहाँ पर प्राप्त किए थे हाई स्कूल में और कितने नंबर का आपका टोटल पेपर था, आपको इंटर कर लेना है। इसके बाद इधर आप देख सकते हैं परसेंटेज अपने आप यहाँ पर कैलकुलेट होकर शो हो जाएगा। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बात कर लेते हैं, अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका टेक्नीशियन डिसिप्लिन शो हो रहा है, जो कि मैंने मैकेनिकल सेलेक्ट किया है, उसका डिटेल देना है डायरेक्टली, नहीं तो यहाँ पर ITI से रिलेटेड जानकारी देना है तो आप यहाँ पर दे सकते हैं। चलिए यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबसे पहले अपने बोर्ड का नेम, यहाँ पर कॉलेज का नेम आपको इंटर कर लेना है, या यहाँ पर बोर्ड का नेम दोस्तों यहाँ पर आपको बोर्ड का नेम ही इंटर करना है। तो देख सकते हैं यहाँ पर जो भी आपका बोर्ड है, जैसे अगर आप उत्तर प्रदेश से डिप्लोमा किए हैं तो यहाँ पर यूपी बीटी या बीटी यूपी आप इंटर कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं आपको पासिंग ईयर, जो भी आपके सर्टिफिकेट पर पासिंग ईयर पड़ा होगा इंटर कर लीजिए। इसके बाद आपका ऑब्टेन मार्क और यहाँ पर टोटल कितने नंबर का आपका पेपर था इंटर कर लेना है और परसेंटेज अपने आप कैलकुलेट होकर यहाँ पर शो हो जाएगा। इतना आपको क्वालिफिकेशन डिटेल में देना है और नीचे आपको देख सकते हैं यहाँ पर डिक्लेरेशन मिलेगा, इस डिक्लेरेशन पे आपको क्लिक करके इसको यस पे क्लिक कर लेना है, मतलब एक्सेप्ट कर लेना है। चलिए एक्सेप्ट करने के बाद आप नीचे आएंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इन्फॉर्मेशन दिया गया है, जो डिक्लेरेशन है इसको रीड कर लेना है। रीड करने के बाद यहाँ पर नीचे आएंगे और आपको नीचे यहाँ पर देख सकते हैं फाइनल सबमिट के लिए सबमिट का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेते हैं। चलिए दोस्तों जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके सामने इस प्रकार का पेज आ जाएगा। आप सेकेंड स्टेप पर आ चुके हैं। यहाँ पर देख सकते हैं आपको फोटो और सिग्नेचर के साथ साथ यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। चलिए देख लेते हैं कैसे आपको अपलोड करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले मैं इनका यहाँ पर साइज बता दूं तो यहाँ पर जो फोटो और सिग्नेचर आपको अपलोड करना है तो फोटो की सबसे पहले बात कर लेते हैं। उसका जो फॉर्मेट होगा यहाँ पर जेपीजी या जेपीईजी में होगा और जो साइज होगा यहाँ पर 30 केबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए और 20 केबी से कम नहीं होना चाहिए। मतलब आपको 20 से 30 केबी के बीच में यहाँ पर फोटोग्राफ अपना अपलोड करना है। ऐसे सिग्नेचर की बात कर लेते हो तो सिग्नेचर आपका मैक्सिमम 20 केबी और मिनिमम 10 केबी होगा, मतलब 10 से 20 केबी के बीच में आपको सिग्नेचर अपलोड करना है। चलिए देख लेते हैं आपको कैसे अपलोड करना है। यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर देखते हैं आपको एक ब्राउजर का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करेंगे, आपका फोटो अपना सेलेक्ट करेंगे, फोटो अपलोड हो जाएगा। इसी प्रकार सिग्नेचर भी आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर सिग्नेचर भी सेलेक्ट करके अपलोड कर देंगे। चलिए दोस्तों अब बात कर लेते हैं आपको डॉक्यूमेंट कैसे अपलोड करना है। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट में आपको दो डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं, एक हाई स्कूल का सर्टिफिकेट और मार्कशीट। आप अगर अलग अलग है तो दोनों को अटैच करके यहाँ पर दोनों एक साथ नहीं करना है आपको। यहाँ पर देख सकते हैं मैट्रिकुलेशन का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। अगर अलग अलग है तो आप सर्टिफिकेट अपलोड कर दीजिए या मार्कशीट भी अपलोड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ के लिए अपलोड मांगा जा रहा है तो आपका डेट ऑफ बर्थ उस पर लिखा होना चाहिए। और बाकी जो कैंडिडेट अब जिनका एक ही में है 2012 के पास आउट जो है तो उनका एक ही में रहता है तो उनको अपना सर्टिफिकेट मार्कशीट अपलोड कर देना है। चलिए इसके बाद दोस्तों यहाँ पर बता दें मेन बात, सेल्फ अटेस्टेड आपको करना है, मतलब उसका एक फोटोकॉपी लेना है, उसको सेल्फ अटेस्टेड करना है, नीचे सिग्नेचर करना है और उसके बाद ही आपको अपलोड करना है। फॉर्मेट की बात कर लेते हैं तो जेपीजी या जेपीजी फॉर्मेट में करना है, पीडीएफ में नहीं करना है। और जो साइज होगा यहाँ पर 90 से 100 केबी के बीच में होगा, मतलब मैक्सिमम साइज यहाँ पर 100 केबी और मिनिमम 90 होगा, 90 से 100 केबी के बीच में ही होगा तभी यहाँ पर अपलोड हो पाएगा। तो इस प्रकार आपको सेल्फ अटेस्टेड हाई स्कूल का मार्कशीट या सर्टिफिकेट अपलोड कर लेना है। और सेम आप सेकेंड डॉक्यूमेंट की बात कर लेते हैं तो सेकेंड जो आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है, यहाँ पर अपना अगर डिप्लोमा से अप्लाई कर रहे हैं तो आपको डिप्लोमा का सर्टिफिकेट या डिप्लोमा अपलोड करना है। और बाकी यहाँ पर ITI से अप्लाई कर रहे हैं तो देख सकते हैं यहाँ पर टेक्नीशियन के लिए यहाँ पर डिप्लोमा अपलोड करना है। ट्रेड अप्रेंटिस के लिए यहाँ पर बात करें तो ITI एनसीबीटी का सर्टिफिकेट आपको अपलोड करना है। बाकी अगर आप बारहवीं से अप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको डाटा एंट्री ऑपरेटर ट्वेल्थ के लिए आपको ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट अपलोड कर देना है। तो इस प्रकार आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। इतने डॉक्यूमेंट और अपलोड करने के बाद आपको नीचे आना है और नीचे आएंगे तो यहाँ पर देख सकते हैं आपको सबमिट का ऑप्शन मिल रहा है, तो सिंपली आपको सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। तो चलिए यहाँ पर सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर ऑनलाइन एप्लीकेशन आपका सबमिट हो चुका है। यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर शो होगा, इसके अलावा यहाँ पर आपका सारा डिटेल्स होगा, फोटो सिग्नेचर्स होगा और यहाँ पर एग्जामिनेशन सेंटर्स होगा, आप चेक कर सकते हैं सभी डिटेल। इसके बाद यहाँ पर नीचे आएंगे तो देख सकते हैं आपको एक प्रिंट का ऑप्शन मिल रहा है, इस पर क्लिक करके आप इस एप्लीकेशन फॉर्म को अपने मोबाइल में सेव कर सकते हैं और घर बैठे बड़े आसानी से इसका online application form fill up कर सकते हैं, कोई भी फीस पेमेंट नहीं करना है। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर कर दीजिए और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। साथ में इसके रिगार्डिंग आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रही तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। साथ में दोस्तों बता दें इसका नोटिफिकेशन वाला वीडियो है जिसमें आपको कंप्लीट डिटेल चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं जल्द इसका एक और वीडियो बनाऊंगा जिसमें आपको कंप्लीट डिटेल आपको बता दूंगा। इससे रिलेटेड यहाँ पर एग्जामिनेशन प्रोसेस क्या है और बाकी वैकेंसी से रिलेटेड सब चीज बता दूंगा, आप नोटिफिकेशन भी चेक कर सकते हैं। तो दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।